सुप्रभात बच्चों, आज हम आपकी पाठ्य पुस्तक संस्कृत के पंचम पाठ का अध्ययन करेंगे, जिसका शीर्षक है श्री कृष्ण। तो चलिए पाठ को शुरू करते हैं और श्री कृष्ण के बारे में जानते हैं। पंचम पाठ श्री कृष्ण। प्रस्तुत पाठ में भगवान श्री कृष्ण की बाल लीला का वर्णन किया गया है। तो बच्चों, जो ये पाठ है, इसमें भगवान श्री कृष्ण की बचपन की लीलाओं का वर्णन किया गया है कि वह बचपन में किस प्रकार से खेला करते थे। तो चलिए पाठ को शुरू करते हैं और उनके बारे में जानते हैं। श्री कृष्ण बाल्यकालात् चंचल एवं आसीत। श्री कृष्ण बचपन से ही बहुत चंचल थे। चंचल मतलब बहुत ही शैतान थे। बाल्यकाले सा गोकुल ग्रामे नंदस्य गृहे अवसत। बचपन में वह गोकुल गांव में नंद के घर में रहते थे। गोकुल यमुना तटे स्थितम अस्ति। गोकुल यमुना के किनारे स्थित है, यमुना के किनारे बसा हुआ है। स बहुधा गृहात् बहि अगच्छत गोपाले स अभ्रमत च। वह अधिकतर घर से बाहर जाते थे और गो ग्वालों के साथ खेला करते थे। ग्वाले अर्थात गायों को पालने वाले। एकदा स स्वमित्र स गोचरणाय यमुना तटे अगच्छत। एक बार वह अपने मित्रों के साथ यमुना किनारे गायों को चराने के लिए गए। तत्र से बहुकालम अभ्रमत। वह वहां बहुत देर तक घूमते रहे, बहुत समय तक घूमते रहे। सायकाले यदा स गृहम आगच्छत तदा तस्य जननी तम अपृच्छत। शाम के समय वह जब घर आए तो उनकी माता ने उनसे पूछा। आगे पढ़ते हैं। यशोदा वत्स कृष्णा त्वम कुत्र आगच्छत। हे बेटे कृष्ण, पुत्र कृष्ण, तुम कहाँ गए थे? कृष्ण उत्तर देते हैं, कृष्ण जननी अहम गोपाले सह यमुना तटम अगच्छम तत्र यमुना जलम अपश्यम। कृष्ण जवाब देते हैं कि माता, मैं ग्वालों के साथ यमुना के किनारे गया था, वहां तत्र यमुना जलम अपश्यम, वहां मैंने यमुना के जल को देखा। यमुना तटे अहम कदम आरोहम वंशीम च अवाद्यम। यमुना के किनारे मैं कदम के पेड़ पर चढ़ा और बांसुरी बजाई। ऐसा बताते हैं श्री कृष्ण अपनी माता को। यशोदा किम त्वम तत्र अक्रीड़ः, क्या तुम वहां खेले? यशोदा जी पूछती हैं, क्या तुम वहां खेले? कृष्ण जननी यदा तत्र वंशीम अवाद्यम तदा बहवः बालका मम समीपम आगच्छन् अहं तैः सह खगान मृगान च अपश्यम बहु अक्रीडम च। तो कृष्ण जवाब देते हैं, माता वहां जब मैं बांसुरी बजा रहा था तो बहुत से बालक, तदा बहवः बालक मम समीपम आगच्छन्, तब बहुत से बालक मेरे समीप आ गए।
और अहम तई सही खगान मृगांच अपश्यम, मैंने उनके साथ पक्षियों और हिरणों को देखा, बहु अक्रीडम च, और बहुत खेला। ये बताते हैं श्री कृष्ण अपनी माता को। यशोदा, वत्स त्वं दक्षिण पादम कथम इदम शतम। यशोदा जी पूछती है, पुत्र तुम्हारा जो दाहिना पैर है, दक्षिण पादम, तुम्हारा जो दाहिना पैर है वो किस प्रकार से घायल हो गया? किस प्रकार से घायल हो गया? कृष्णा जननी यदा यमुना कूले गोपाल से अक्रीडम तदा अस्माकम कंदुक यमुनायाम अपतत। माता, जब मैं यमुना के किनारे ग्वालों के साथ खेल रहा था, तथा अस्माकम कंदुक यमुनायाम अपतत, तब हमारी जो गेंद थी वो यमुना के अंदर गिर गई। ततः अहम तम कंदुकम आनीतु यमुना जले कूदिता, तब मैं गेंद लेने के लिए यमुना के जल में कूद गया। तत्र बहुनी प्रस्तर खंडानी आसन, वहां बहुत सारे पत्थर के टुकड़े थे। तत्र बहुनी प्रस्तर खंडानी आसन, वहां बहुत सारे पत्थर के टुकड़े थे। तेषु निपतनेन मम पादेशतम अभवत, उन पर गिरने से मेरा पैर घायल हो गया। किंतु जननी नात्र कोपि पीड़ा, लेकिन माता यहाँ अब कोई पीड़ा नहीं है। तो बच्चों, हमने इस पाठ में देखा कि किस प्रकार से यशोदा जी और कृष्ण वार्तालाप कर रहे हैं और उनकी एक बाल लीला का वर्णन पाठ के अंतर्गत किया गया है कि वो यमुना के किनारे गायों को चराने जाते हैं, यमुना जी के किनारे खेलते हैं, वंशी बजाते हैं। तो चलिए अब हम पाठ के शब्दार्थ देख लेते हैं। शब्दार्थ अवसत रहता था, गृहे घर में, यमुना तटे यमुना के किनारे, बहुधा अधिकतर, बही बाहर, सह सात, वत्स बेटा, जननी माँ, अपश्यम देखा, अक्रीडम खेला, अपतत गिर गई, आने तुम लाने के लिए, प्रस्तर खंडानी पत्थर के टुकड़े, शतम लास्ट शतम, शतम मतलब घायल। तो सभी बच्चे इन शब्दार्थों को अर्थ सहित याद कर लेंगे, जिससे कि भाषा को समझने में आसानी रहेगी। अब है, अब हम पाठ का अभ्यास कार्य कर लेते हैं। अभ्यास पहला प्रश्न रहेगा लिखितम से, तो चलिए प्रश्न पढ़ते हैं और करते हैं। लिखितम उचितम उत्तर प्रदम वृतम रज्य सही विकल्प वाले गोले को रंगिए। प्रश्न के चार विकल्प हैं, तीन विकल्प गलत हैं, एक विकल्प सही है। हमें सही विकल्प चुनना है और उसके गोले को रंग देना है। तो चलिए प्रश्न पढ़ते हैं और करते हैं। श्री कृष्ण बाल्यकालात एवं रिक्त स्थान आसीत।
ए चंचला, बी विनर्मः, सी सौम्य, डी दुष्टः। तो बाल्यकाल से श्री कृष्ण कैसे थे? ए चंचल, वो चंचल थे, शैतान थे। तो ए चंचला विकल्प हमारा एकदम सही है। नेक्स्ट पढ़ते हैं, श्री कृष्ण बाल्यकाले रिक्त स्थान अवसत वृंदावन धामी गोकुल ग्रामी आगरा नगरे सर्वे असत्यम। तो बाल्यकाल में वो रहते गोकुल ग्रामे। बी बी विकल्प इसमें हमारा बिल्कुल सही है। श्री कृष्ण कई सह यमुना तटम अगच्छत, छात्रे सह बालके सह गोपाले सह कृषकै सह। तो वो किसके साथ जाते थे? गोपाल ही सह। तो सी सी विकल्प हमारा इसमें एकदम सही है। नेक्स्ट पढ़ते हैं, यमुना जलम रिक्त स्थान आसीत श्वेत वर्णम श्याम वर्णम रक्त वर्णम सर्वे असत्यम। तो जो यमुना जी का जल होता है वो होता है श्याम वर्ण, श्याम वर्ण होता है, तो बी श्याम वर्णम विकल्प हमारा बिल्कुल सही है। अहम यमुना रिक्त स्थान अपश्यम जलम नगरम ग्रामम वनम। तो क्या आ जाएगा? ए जलम, जलम अपश्यम, ए विकल्प इसमें हमारा बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न पढ़ते हैं और करने की कोशिश करते हैं। अधोदतई पदई रिक्त स्थानानि पूर्यत। नीचे दिए गए शब्दों से रिक्त स्थान भरिए। यहाँ कुछ शब्द दिए गए हैं जिनमें से चुनकर हमें रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। तो चलिए पढ़ते हैं प्रश्न और करने की कोशिश करते हैं। बाल्यकाले श्री कृष्णा गोकुल ग्रामे रिक्त स्थान गृहे अवसत। किसके घर रहते थे वो बचपन में? नंदस्य, नंदस्य गृहे अवसत। नेक्स्ट है गोकुला रिक्त स्थान स्थितम अस्ति। तो कहाँ पर है वो गोकुल? यमुना तटे, यमुना के किनारे स्थितम अस्ति। अहम गोपाले सह रिक्त स्थान अगच्छम। कहाँ गए थे वो गोपालों के साथ? यमुना के तट पर, यमुना तटम। नेक्स्ट है तदा अस्माकम कंदुका रिक्त स्थान अपतत। कहाँ गिर गई थी? यमुना याम, यमुना जी में गिर गई थी उनकी गेंद। नेक्स्ट प्रश्न पढ़ते हैं, शुद्धम अशुद्धम वा लिखत, सही या गलत लिखिए। इसमें हमें शुद्ध और अशुद्ध बताना है। हमने पाठ अच्छे से पढ़ा है तो हम ये आसानी से कर लेंगे। तो चलिए प्रश्न पढ़ते हैं और करने की कोशिश करते हैं। श्री कृष्णा बाल्यकालात् विनम्र आसीत, तो नहीं वो तो चंचल थे, तो हो जाएगा अशुद्धम। नेक्स्ट करते हैं, श्री कृष्णा मथुरा नगरे नंदस्य गृह अवसत। वो मथुरा नगर नहीं गोकुल नगर में रहते थे, तो ये भी हो जाएगा हमारा अशुद्धम। श्री कृष्णा यमुना तीरे वंशीम अवाद्यत, बिल्कुल ठीक, यमुना के किनारे कदम के पेड़ पर वह बंसी बजाते थे, तो ये हो जाएगा शुद्धम। नेक्स्ट दक्षिण कट तस्य दक्षिण पादे शतम जातम, ठीक है, ये भी शुद्धम।
शते औषधम लेपन सदा अहितकारी भवति, ये तो अशुद्ध है। औषधि का लेपन तो हितकारी होता है। तो बच्चों, हमने इस पाठ का अभ्यास कार्य अच्छी प्रकार से पूर्ण कर लिया है। बच्चों, आज हमने आपकी पाठ्य पुस्तक संस्कृत के पंचम पाठ का अध्ययन किया, जिसके अंतर्गत हमने श्री कृष्ण की बाल लीला के वर्णन को पढ़ा। हमने जाना कि श्री कृष्ण बचपन में कितने शैतान थे और वो गोपालों के साथ घूमा करते थे। आशा करती हूँ आपको पाठ अच्छे से समझ आया होगा। आप फिर से पाठ को उच्चारण के साथ पढ़ेंगे, इसके अर्थ को समझेंगे, शब्द अर्थ याद कर लेंगे और अभ्यास कार्य को भी कर लेंगे। मिलते हैं अगली कक्षा में नए पाठ के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए। धन्यवाद।